uttarakhand vidhansabha UCC बिल पर चर्चा होगी। राज्य आंदोलनकारियों के आरक्षण बिल पर भी होगी चर्चा। दोनों बिल पास कराएगी धामी सरकार। सदन में हंगामे के आसार जताए जा रहे हैं। बड़ी जानकारी आप तक पहुँचा रहे हैं, जहाँ पर सदन में हंगामे के आसार जताए जा रहे हैं और आज चर्चा होने वाली है। UCC बिल पर चर्चा होगी। uttarakhand vidhansabha UCC बिल पर आज चर्चा होगी। राज्य आंदोलनकारियों के आरक्षण बिल पर भी होगी चर्चा। दोनों बिल पास कराएगी धामी सरकार। यह बड़ी जानकारी आप तक पहुँचा रहे हैं, जहाँ पर सदन में हंगामे के आसार जताए जा रहे हैं। uttarakhand vidhansabha में UCC के बिल पर आज चर्चा होगी। राज्य आंदोलनकारियों के आरक्षण बिल पर भी चर्चा होगी और बिल पर चर्चा के दौरान हंगामे के आसार जताए जा रहे हैं। देहरादून से ये बड़ी जानकारी आपकी टीवी स्क्रीन पर। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ हमारे संवाददाता ज्ञानेंद्र तिवारी हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। ज्ञानेंद्र, जिस तरीके से हमने कल देखा कि कल विधानसभा में UCC का बिल जो है वो पेश किया गया, इस पर चर्चा भी की गई, ड्राफ्ट भी सौंपे गए विपक्ष के नेता को ताकि वो पढ़ के आए और चर्चा करे। चर्चा के दौरान काफी हंगामा देखने को मिला। हालाँकि ये चर्चा जारी है, आज भी इस पर चर्चा होने वाली है। क्या कुछ आसार जताए जा रहे हैं, क्या कुछ पूरी जानकारी आपके पास है, बताइए।
बिल्कुल देखा जाए तो आज विधानसभा सत्र का तीसरा दिन है और ऐसे में कल सत्ता पक्ष की तरफ से, सरकार की तरफ से जो UCC से संबंधित जो बिल है वो विधानसभा के पटल पे रखा गया और ऐसे में सदन में, में जैसे ही पटल पे विधानसभा से संबंधित बिल रखा गया उसके बाद ही विपक्ष के विधायकों के हंगामे शुरू हो गए और सदन को दो बजे तक के लिए स्थगित करना पड़ा था।
जी। हम्म।
हालाँकि उसके बाद चर्चा भी हुई और लगातार विपक्ष के विधायकों ने कई सारे सवाल खड़े किए। आज अगर हम देखें तो सुबह ग्यारह बजे सदन की कार्यवाही पुनः प्रारंभ होगी। माना जा रहा है कि आज ही शाम तक इस बिल को सरकार पास करा लेगी और सदन की जो कार्यवाही है वो विधानसभा की तरफ से अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दी जाएगी।
हम्म। जी।
लेकिन अगर हम देखें तो आज सरकार के लिए काफी चुनौतीपूर्ण रहने वाला आज का दिन।
जी।
ऐसे में अगर हम देखें तो विधायकों का लगातार विपक्ष के विधायकों का, चाहे वो कांग्रेस के विधायक हो, बसपा के विधायक हो, निर्दलीय विधायक हो, सबका एक मत में एक ही बात कहना था कि जो UCC बिल है वो काफी देखा जाए तो काफी जटिल है और ऐसे में उसे समझने पढ़ने के लिए काफी समय की आवश्यकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसे में एकाएक सरकार इस बिल को एक दिन पहले लाती है और कुछ घंटे की मोहलत दी जाती है पढ़ने के लिए और तुरंत उसे पास कराने की कहीं ना कहीं जो जल्दी सरकार के अंदर देखी जा रही है, ये विपक्ष के विधायकों का आरोप है।
जी।
और माना जा रहा है कि सरकार की पूरी कोशिश होगी, क्योंकि पूर्ण बहुमत की सरकार है भाजपा की, और ऐसे में आज इसकी जो कोशिश है ग्यारह बजे पुनः इसमें चर्चा होगा, चाहे वो विपक्ष के विधायक हों और सत्ता पक्ष के विधायक हों, वो अपने अपने जो मत हैं इस बिल के संबंध में देते हुए सदन के अंदर नजर आएँगे।
जी।
और हालाँकि सरकार इसे शाम तक पास कराती हुई नजर आएगी।
जी।
और कुल मिला के अगर हम देखें तो इस बिल के तहत कई सारे जो बदलाव किए गए हैं, खासतौर पे विपक्ष की तरफ से यही सवाल किया जा रहा है कि uttarakhand की जो जनजाति है, चार परसेंट जो जनजातियां हैं जो uttarakhand में निवास करती हैं, उन्हें इस बिल से बाहर क्यों रखा गया।
हम्म। हम्म।
सवाल यही खड़े होते हैं सामाजिक संगठनों की तरफ से और विपक्ष की तरफ से कि अगर ये समान नागरिक संहिता है, सभी नागरिकों के लिए समान कानून है, तो फिर इन जनजाति वर्ग को इससे बाहर रखने की आवश्यकता सरकार को क्यों पड़ रही है। हालांकि सरकार के अपने अपने मत हैं और सरकार ने जो UCC के अंदर प्रावधान किया है उससे ये बात तय है कि वो महिलाओं से संबंधित कानून हो, बच्चों से संबंधित कानून हो, उसमें कहीं ना कहीं सुधार किया गया है, जो आने वाले समय में कहीं ना कहीं एक नज़ीर भी पेश होता हुआ नजर आएगा।
हम्म। हम्म।
अगर हम महिलाओं से संबंधित जो कानून की बात करें तो जिस तरीके से संपत्ति में जो बराबर का अधिकार देने का इसमें प्रावधान है, कहीं ना कहीं पुरुषों के मुकाबले महिलाओं को भी अपने पिता की संपत्ति में बराबर का जो अधिकार यहाँ मिलता हुआ नजर आ रहा है।
हम्म।
और ऐसे में लिव इन रिलेशनशिप को लेके भी कहीं ना कहीं कठोरता यहाँ दिखाई गई है।
हम्म।
इसकी रजिस्ट्रेशन को अनिवार्य किया गया है uttarakhand के अंदर। तो कुल मिला के कई सारे जो बदलाव हैं वो करने के प्रयास इसमें किए गए हैं, कई कठोर कानून किए गए हैं, कई धर्मों को भी इसमें कहीं ना कहीं शामिल किया गया है, जैसे हलाला से संबंधित जो प्रथा है उस पे भी अंकुश लगाने की कोशिश इस कानून के तहत यहाँ किया जा रहा है।
हम्म। हम्म।
तो ये एक बड़ा विरोध भी देखने को मिल रहा है, देश ही नहीं देश के बाहर भी, राज्य ही नहीं राज्य के बाहर भी इसका विरोध देखा जा रहा है।
जी।
और कोशिश है, सरकार की ये कोशिश है कि जो पुराने कायदे कानून हैं उसमें बदलाव ला, लाया जाए, जो नए समाज के लोग हैं, नए युवा वर्ग है, उसको उसी के अनुरूप कहीं ना कहीं रखा जाए। इसी के तहत अगर हम देखें तो ये सारे जो बदलाव हैं वो किए गए हैं, चाहे बच्चा गोद लेने को लेके जो प्रावधान किया गया है या फिर शादी की जो उम्र का निर्धारण 18 वर्ष और 21 वर्ष किया गया है।
हम्म।
कई सारे जो इसमें अगर हम देखें बदलाव किए गए हैं, कई सारे अलग कानून लेके आए गए हैं और कई सारे पुरानी चीज़ों को बदलने की कोशिश की गई है।
जी। हम्म।
साफ तौर पे कई धर्मों की तरफ से सवाल खड़े किए जा रहे हैं और आज का दिन काफी अहम होने वाला है, जब सुबह 11 बजे सदन की कार्यवाही प्रारंभ होगी और उसके बाद से
हम्म। ज्ञानेंद्र, लेकिन UCC में जिस तरीके से हमने देखा कि हर धर्म को, जी ज्ञानेंद्र, लेकिन जिस तरीके से हमने देखा कि UCC में हर धर्म को, हर वर्ग को समान कानून जो है वो देने की कोशिश की जा रही है, हर किसी को ध्यान में रखा गया है, हर किसी के हित के लिए है ये कानून, फिर विरोध किस बात की?
और देखिए, इस कानून में महिलाओं को एक अलग ही कहीं ना कहीं प्राथमिकता देने की कोशिश की गई है।
जी।
महिलाओं को समान कहीं ना कहीं कानून देने की बात की गई है। वो किसी भी धर्म से संबंधित हो महिला, उन्हें अगर हम देखें तो तलाक से संबंधित और शादी ब्याह से संबंधित जो कानून होते हैं उसमें एक समान अधिकार देने की बात कही गई है।
हम्म। जी।
यानी एक व्यक्ति एक ही बार शादी कर सकता है। तलाक को लेके भी जो धर्मों के अलग अलग कानून हैं उन कानूनों को भी यहाँ एक समान रखने की बात कही गई है, ताकि देखा जाए तो तलाक से संबंधित धर्मों के जो अलग कानून हैं उसे कहीं ना कहीं रोक लगाया जा सके।
जी।
जैसे कि तीन तलाक और अन्य कई प्रावधान कई धर्मों में हैं, कई शादियों के, उन्हें भी इसमें रोकने की कोशिश की गई है।
हम्म। हम्म।
इसको लेके सामाजिक संगठनों और कई धर्मों के गुरुओं ने विरोध प्रकट किया है।
हम्म।
साफ तौर पे अगर हम देखें तो विपक्ष की तरफ से यही कहा जा रहा है कि इसको पूरा समय देने की आवश्यकता थी। इसमें जो जिन जिन विषयों को रखा गया है उन्हें समझने के लिए, चाहे वो समाज के लोग हों, उन्हें समझने के लिए वक्त चाहिए था। और यही वजह है कि आज की जो आज की जो विधानसभा का सत्र है इसमें ये बात उठेगी विपक्ष की तरफ से कि इसे प्रवर प्रवर समिति को सौंपने की बात कही जाएगी।
हम्म। हम्म। जी ज्ञानेंद्र, कहीं ना कहीं उन्हें समझने के लिए वक्त चाहिए और उनकी ये भी मांग है कि जो ड्राफ्ट है उसे सार्वजनिक किया जाए। जी ज्ञानेंद्र, कहीं ना कहीं उन्हें समझने के लिए समय चाहिए और उनकी ये भी मांग है कि जो ड्राफ्ट है उसे सार्वजनिक किया जाए ताकि हर कोई उस पर उसके बारे में अध्ययन कर सके, उस पर चर्चा कर सके और फिर सरकार का समर्थन करे। शुक्रिया तमाम जानकारी साझा करने के लिए।